आज देखिए, आज हम लोग पढ़ेंगे बाय और Purchase में अंतर। तो बाय मीन्स भी खरीदना होता है और Purchase मीन्स भी खरीदना होता है, लेकिन कहाँ पर बाय का प्रयोग होगा, कहाँ Purchase का प्रयोग होगा, ये अधिकांश विद्यार्थी का गलत हो जाता है। जहाँ Purchase का यूज होना चाहिए वहाँ बाय लगा देता है, और जहाँ बाय का यूज होना चाहिए वहाँ Purchase लगाता है। दोनों का मतलब खरीदना होता है, कहाँ पर हम किसका यूज करेंगे ठीक ठीक देखना है। बाय मीन्स खरीदना और Purchase मीन्स खरीदना। तो देखिए, जब हम कोई चीज़ रोज़मर्रा की ज़िंदगी में खरीदते हैं, डेली यूज के लिए खरीदते हैं, तो वहाँ पर हम बाय का प्रयोग करते हैं। इसको समझिए कि जो कोई चीज़ है, जैसे सब्जी हम डेली यूज के लिए खरीदते हैं, उसमें किसका प्रयोग करेंगे? बाय का प्रयोग करेंगे। प्रायः जिसको खरीदते हैं उसमें बाय का प्रयोग करेंगे, और जो चीज़ हम कभी-कभी खरीदते हैं उसमें हम Purchase लगाएंगे। इसको ठीक से समझना है कि जैसे मान लीजिए बाय छोटा लिखा हुआ है, that means छोटे सामान को जब हम खरीदेंगे तो बाय का प्रयोग होगा। Purchase बड़ा लिखा हुआ है, जब बड़े सामान को हम खरीदेंगे तो वहाँ Purchase का यूज करेंगे। जैसे कोई, ठीक है, जैसे मोहन बाउट मैंगो, ठीक है, मोहन बाउट मैंगो, मोहन ने आम खरीद, मोहन आम खरीदा, ठीक है, तो इसको बाय का भी टू लग गया, बाउट, आम खरीदा। ये हम लोग क्या करते हैं, डेली यूज के लिए खरीद सकते हैं। हाँ, वेजिटेबल खरीदा, कपड़ा खरीदा, इन तमाम चीज़ में बाय का प्रयोग होता है। लेकिन एक बस खरीदा, वो वहाँ पर बाय का प्रयोग नहीं होगा, Purchase। हाँ, जैसे सोहन एक बस खरीदा, सोहन परचेज्ड ए बस, है ना, ठीक है। जैसे मैं एक बिल्डिंग खरीदता हूँ, मान लीजिए आई purchase, I purchase building, ठीक है, मैं बिल्डिंग खरीदता हूँ। तो बिल्डिंग हम रोज़ नहीं खरीद सकते, छोटा रकम लगता नहीं है। जब छोटा रकम लगेगा तो वहाँ बाय का प्रयोग होगा, जहाँ बड़ा रकम लगेगा वहाँ पर Purchase का प्रयोग होगा। याद रखेंगे, है ना। छोटा सामान खरीदने के लिए हम क्या करेंगे, बाय का प्रयोग करेंगे, और बड़े सामान को खरीदने के लिए Purchase का प्रयोग करेंगे। जिसका हम डेली यूज करते हैं उसको खरीदने के लिए बाय का प्रयोग करेंगे, और जो कभी-कभी हम खरीदते हैं उसको यूज कर, उसको खरीदने के लिए Purchase का यूज करेंगे। आशा है कि आप लोग समझ गए होंगे। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और वीडियो अच्छा लगता है दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।